नमस्कार मैं हूँ तान्या खन्या आपको 22 मिनिट पे दिखाएंगे देश और दुनिया की सौ बड़ी खबरे शुरुआत पहली खबर के साथ चुनाव आयोग ने हर्याना और महराज़ों के चुनाव की तारिखों का एलान कर दिया है हर्याना और महराज़्ट दोनों ही राज़्यों में 20 सितंबर से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी 27 सितंबर तक उमीदवार नामांकन दाफिल कर सकेंगे 29 सितंबर तक नामांकन पत्रों की जाच होगी एक अक्टूबर तक उमीदवार अपना नाम वापस ले सकते है महराश्ट और हर्याना में चुनाव की तारीखों के अलान के साथ ही आदर अचार सहिंता लागू हो गई अब चुनाव रक्रिया पूरी होने तक केंदर सरकार इन दोनों राज्जियों के लिए अलग से कोई गोश्टा नहीं कर सकती महराश्ट और में कुल 288 विदान सबा सीटे हैं जिन में 8 करोड 25 लाग वोडर अपने मतादिकार का इस्तमाल करने वाले हैं वोटिंग के लिए 90,403 पोलिंग बूट्स बनाए जाएंगे अर्याना में 90 विदान सबा सीटे हैं जिन पर 1 करोड 6 लाग मतादाता अपने मतादिकार का इस्तमाल कर पाएंगे वोटिंग के लिए 16,244 पोलिंग बूट्स बनाए जाने अगर दोघजार नो के चुनाव पर घुनाव की बात करें तो महराश के 280 सीटों में से कौंगर्स के पास 82 सीटे हैं कौंगर्स की सायोगी NCP के पास 62 सीटे हैं 2009 के चुनाव में बिज़पी को 46 और शिफ्टब्स ऐना को 45 सीटे मिली थी हर्याना में 2009 के विधान सबाज जुनाव में कौंग्रिस को 90 में से 40 सीटे मिली थी इंडेन नेशनल लोगदल 31 सीटों पर जीत पाई थी हर्याना जन्हित कौंग्रिस को 6 सीटे मिली थी ठील पर जीत दर्च तrí दोनों राजों में विधान सभा चुनाव कॉंग्रिस के लिए बेहाद एहम है क्योंकि दोनों ही राजों में इस वक्त कॉंग्रिस की सरकार है लोग सभा चुनाव में करारी हार के बाद ये चुनाव कॉंग्रिस के लिए फिर से बड़े इम्तिहान की तरह है कॉंगरस नेताओं ने पूर्ब सीएजी विनोद राई की खुलासे को इंचुनाबों में बीजेपी अट्येपी अकेले चुनाब लेने जा रही है एक ज़सी बीजेपी से गटबंदन तोड़ चुकी है लोकसाभा चुना में दोनों राजियों में बीजेपी को शांदार जीत मिली थे कॉंगरस नेताओं ने पूर्व सीए जी बिनोद राए के खुलासे को जूटा बताया पूर्व सांसा संजन रुपाम और संदीब दिक्षित ने कहा कि उन्होंने टूजी घोटाले की औरिट रिपोर्ट से मनमोहन सिंग का नाम हटाने के लिए कोई दबाब नहीं डाला था जरसल विनोद राए ने दावा किया था कि टूजी घोटाले के बारे में ततकालीन प्यम मनमोहन सिंग को जानकारी थी और उनका नाम हटाने के लिए ततकालीन कांग्रेसी सांसब संजे निरूपा मश्विनी कुमार और संदीब दिक्षित ने दबाब बनाया था तूजी घोटाले को लेकर पूर्व सीए जी विनोद राए ने पूर प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग मने शाना साधा था और कहा कि सब कुछ जानते हुए वो मौन रहे उन्होंने ये भी कहा कि बिना निलामी के ब्लॉका पंचन में मनमोहन भी बराबर के भागिदार थे पूर्व सीए जी बिनोद राए ने भी एक खुलासा किया है मनमोहन सिंग को उनके मंत्री कमलनाथ ने भी टूजी घोटाले के बारे में सचेट किया था और इस बाबत एक चिट्थी लिखकर टूजी मामले पर ग्रूप आफ मिनिस्टर्स की बनाने की बांग की थी पूर्व सीए जी के खुलासे को गंभीर लेकिन सच बताया असूचना प्रसारन मंतरी प्रकाश जावडेकर ने कहा कि सकता मनमहन सिंग के हाथ में नहीं बलके दस जनपत में थी, इसलिए घोचालों पर मनमहन चुप रहे उन्हों ने जो कहा वो गंभीर है और एक सच है प्रधान मंतरी के हाथ में सकता नहीं थी, ये सक्चा ही है, सकता दजजन पत नहीं थी उदरपूर्व सिय जी विनोध राइक के खुलासे के बहाने बीज़ेपी ने कॉंगरस आला कमान पर चुटकी ली है बीज़ेपी नेता मुक्तार अबास नक्वी ने कहा कि अपने उपर सूपर प्रियम होने के चलते, मनमोहन सिंग चुपी साधे रहे मनमोहन सिंग जी तो बहुत कुछ जानते हुए भी बोल नहीं सकते थे सूतरों से खबर है कि अमेरिका के मिशन लादेन की तरह भारत दाओद इबराहिम के लिए अभियान चला सकता है सूतरों के मताबिक राश्टिय सुरक्षा सलाकार अजीर दोभाल इस पर काम कर रहे हैं जिस पर पी-एम और ग्रीमंत्री बीनाजर बनाए हुए सूतरों से खबर है कि भारत दी दाओद आबराहिम के अप्टाबाद जैसा मिशन चलाने पर विचार कर रहा है सूतरों से खबर है कि खूफिया एजिंडियसी रॉख के पास पाकिस्तान में दाओद इबराहिम के एक-एक मॉवम्मेंट की चानकारी है इतलाल दाउद के पाकस्तान अफगान सीमा के आसपास होने की खबर है पाक में दाउद की कई मलाकातों का वीडियो भी रौख के पास है दाउद इबराहिम को लेगर भारती सुरक्षा एजिंसियां अमेरिकी कोफिया एजिंसी एफबियाई से लगातार संपर्क में है वी आई पाकस्तानी कोफिया एजिंसी से उन अफसरों पर भी नज़र रखे हुए है जो की दाउद को संद्रक्षन दे रहे है उदर्ग्रीह मंत्री राजनाथ सिंग ने भी संकेद दिया है कि दाउद इबराहिम को पकड़ना सरकार की बात मिक्ता में है दाउद को भारत लाने पर सवाल पर राजनाथ ने कहा कि इंतजार कीजिए केंद्रिय ग्री मंत्री राजनाथ सिंग ने कहा कि दिली में सरकार गठन पर फैसला उपराजिपाल को लेना है और इसमें केंद्र का कोई रोल नहीं है उन्होंने कहा कि किसी पार्टी को नियोता देने उपराजिपाल का विवेकादिकार है दिली का गवर्मेंट बनेगी की नहीं बनेगी अब बनेगी तो किसको लेटनेंट गवर्णर इन्वाइट करेगा यह प्योरली डिस्किशन है और योडिक्शन है तो यह लेटनेंट गवर्णर का है इसमें गवर्मेंट के किसी नहीं कहा सो दिनों के काम काज पर ग्री मंत्री राजनाथ सिंग ने कहा कि उनके मंत्राले का काम 2020 क्रिकेट मैच की तरह नहीं बलकि टेस्ट मैच की तरह है जहां सिर्फ चौके छक्के नहीं लगाया जाते बलकि पारी जमानी होती है ग्रिमंत्री राजनाथ सिंग ने नक्सलवाद एक बड़ी समस्या माना और कहा कि अगर नक्सली हंसा का रास्ता छोड़ दें तो वारता मुम्किन है राजनाथ ने ये भी कहा कि इस साल 132 नक्सलियों ने सरेंडर किया है बीज़बी के काई नीता लव जिहाद को मुद्दा बनाते हैं लेकिन इस बार में बूचे काई सवाल पर केंजरे ग्रीमंत्री राजनाथ सिंग ने कन्नी काकी उन्होंने खुद ही पूछ किया कि लव जिहाद की परिफाशा क्या है लव जिहाद की अजकर बहुत चर्चा है आपको क्या लगता है कितनी बड़ी समस्या है देश में या इसको बढ़ा चड़ा के बता जा रहा है आपको क्या लगता है मुझे इसकी definition समझना पड़े मुसलिम धर्म गुरू कल्वे सादिक के विरोत के बाद संभल के शेहर मुफ्तीकारी अलाउद्दीन ने भी लव जिहाद के खलाफ फत्वा जारी कर दिया उन्होंने काया कि कोई मुसलिम खुद को हिंदू बता कर शादी करेगा तो इसलाम इसे स्विकार नहीं करेगा जारखन की शूटर तारा शादेव के धर्म परिवर्तन के मामनी मेराची पुलिस ने जारखन के तीन निया एक अधिकारियों से घंटों पूचता आज की पुलिस मताबक तीनों अधिकारियों ने रकीबुल से संबंद की बात कबूल कर दी है सुप्रीम कोट ने जमो कश्मीर की तरासदी पर चिंता जाहर करते हुए इसे बेहत गंभीर मसला बताया कोट ने कहा कि लाफों लोग ऐसे हालात में हैं जहां उन्हें खाना पीना और स्वास्ते संबंदी सुविदाएं नहीं मिल पा रही है उन्हें फॉरण बेसिक सुविदाएं मुहया कराई जानी चाहे केंद्रिय ग्रीमंत्री राजनात सिंग ने कहा है कि पिछली एक सदी में ऐसी तबाही जमो कश्मीर में कभी नहीं आई और ये एक राश्ट्री आपदा जैसी तबाही है उन्हें ने कहा कि अब तक एक लाख तीस हजार लोगों का रेस्क्यू किया गया है यह एक प्रकार की रास्ट्री आपदा है जबी जानते हैं कि बिगत एक सो नौ वरसों में ऐसी प्राकृतिक आपदा के मुकास्मीर में कभी नहीं आई थी जैसी किस बार आई है एक लाख तीस हजार से अधिक लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है रहटीन के साथ मारपीद के पीछे अलगावादियों के हाथ होने की खबरों को लेकर लगावादी नेता हैं वो भड़का रहे हैं जहां तक अलगावारी ताक्तों का प्रस्म है उधर से हम लोगों ने अपनी आखें बंद कर रखे हैं हमारा लक्ष के वल इतना ही है कि यो बार से पीडित हैं उनको अधिक्तम राहत कैसे पहुंचाई या तक है जमु कश्मीर में बाल के पानी का स्तर घटने से राहत और बचाव के काम में तेजी आ गई है पांच से छे लाख लोग अभी भी घाटी के अलग-अलग अलाकों में फसे हुए हैं मरने बालों कांकड़ा दोसों के पार पहुंच चुका है जमो कश्मीर के उधमपूर में रात कोही तेज बारिश से हाला तोर बिगरने लगे है राहत और बचाफ के कामें परिशानी का सामना करना करना पड़ रहा है राहत और बचाफ के कामें लगे जवानों के लिए बारिश मुसीबल बन सकती है बार प्रभावेत श्रीनगर और आसपास के अलाकों में अभी तक हालत ज़स्की तस नजर आ रही है हेलिकॉप्टर से ली गई तस्वीरों में बार की तबाही का मंज़र साथ देखा जा सकता है हजारों घर बार के पानी चपेट में प्रुधान मंत्री के निर्देश के बाद जमू पहुंचे केंडरे मंत्री जीतेंडर सिंग ने श्रीनगर में नाओ पर बैटकर बार प्रभावित इलाकों का जाइजा लिया सेना के जवानों में राहत और बचाव के कामें पूरी ताकत जोग दी है जवान बार प्रभावित इलाकों से लोगों को निकालकर नाओं के जरिये सुरक्ष जगाओं पर पहुँचा रहे हैं उदमपुर में सेना की ज़्यादातर यूनिट्स में बार प्रभावित इलाकों के लिए खाना बनाया जा रहा है सेना के जवान दिन रात एक करके लोगों तक खाना पहुचा रहे हैं इंडिया निउज ने सेना के कुक हाउस का जायजा लिया बार से प्रभावित जम्मू में हाला सुधने के बाद स्कूल खूल दिये गए हैं करी लाकों में स्कूल खूले हैं लेकिन अभी भी लोगों में दहशत कमाहौल है अर्याना सरकार ने जम्मू कश्मीर में बार प्यूर्टों के लिए पचास हजार क्विंटल राहत सामिग्री भेजी है राहत सामिग्री से भरे ट्रकों को दिल्ली से जम्मू कश्मीर के लिए रवाना किया गया इनमें राशन के साथ साथ दवाईया भी भेजी गई है बिहार के दर्भंगा से बैशनो देवी दर्शन करने के लिए गए अठारा तीर त्रियात्री यहां की बाड़ में फस गए इनमें एकी परिवार के दस लोग भी शामिल हैं चार सितंबर से ये तीर त्रियात्री लाबता है परिजनों का इंसे संपर्थ नहीं हो पा रहा राजस्तान के अलवर में तीन परिवारों के एक दर्जन लोग भी जम्मो कश्मीर से सुरक्षित लोटाएं हैं ये लोग जम्मो में शादी शमारों में शामिल होने के लिए गए थे जब बाड़ आने से मुश्किले बढ़ गई और उसके बाद ये वापस आए जैसे तैस इन्होंने अपनी वहाँ पे जान पचाई सड़क पर बाड़ के पानी के साथ मघरमच चाने से हरकम मच गया करीब साड़े चार मीटर लंबा मघरमच पानी में तैर रहा था जिससे देखकर लोगों में तहशत भेल गई मघरमच को देखने के लिए सड़क के किनारे लोगों की भीर लग गई कानपूर में हो रही भारी बारिश के चलते कानपूर दिली नैशनल हाईवे पर बने पुल का एक बड़ा गढधा हो गया है 20 पूर चोड़ा ये गढधा बारिश के चलते बड़ा होता जा रहा है इलाबाद में बेखाफ बदमाशों ने एक नामी अस्पताल पर बम से हमला कर दिया जिसकी तस्वीजन सीसी टीवी में अक्तायद हो गई बम के हमले में एक महिला बाल बाल बच गई दो बदमाश बाई पर सवार होकर आए पीछे बेखे बदमाश ने एक बाद एक दो बम अस्पताल पर ठेके बमों के हमले से अस्पताल के शीशे बिखर गए और लोगों में अफरा तफ्री मच गई राजिस्तान के नागवर में पुलिस का बरबर चेहरा देखने को मिला है और इसके मौके पर पुलिस ने तांगा दोड़ के साथ चलने वाली बाईक और जीप पर सवार लड़कों पर जम कर लाटिया भाणी फुलिस ने लड़कों को दोड़ा दोड़ा कर पीचा फुलिस का ऐसा चेहरा देखकर यहां पर मौझूद लोग हैरान थे क्योंकि पहली बार वो रहा था कि तांगा दोड़क के साथ बाईक और जीप सवार लड़कों पर इस तरह लाटिया बरसाई गए कॉंग्रेस और NCP की मदद से MNS ने नासिक में मेर का चुनाव जीत लिया है MNS उमीदबार अशोक मुर्तादक को 122 में से 75 वोट मिले कॉंग्रेस और NCP के पारशदों ने MNS के पक्ष में वोट दिया दिली उनिवरस्टी में चात्र संग चुनाव के लिए बोट डाले गए पिछली बार के तरह इस चुनाव में भी मुक्खे मुकाबला ABVP और NCP के बीच है चुनाव के नतीज़ शनी बार को आएंगे डियू के साथ साथ जवाला नेरू युनिवरस्टी में भी चात्र संग चुनाव के लिए बोट डाले गए यहां मुक्खे मकाबला लेफ्ट पार्टियों के अलग-अलग चात्र संग आईसा और S.F.I. के बीच है निथारी कांट के दोशी सुरेंद्र कोली की फासी पर फिलार रोग जारी रहेगी लेकिन सुप्रीम कोट के आदेश के बाद रोग लगा दी गई और अब यह रोग 29 अक्टूबर तक है तूजी खोटाले के आरोपियों से मिलने को लेकर सुप्रीम कोट से मिले नोटिस पर सी बी आई के डारेक्टर रंजीत सिन्हा ने अपना पक्ष रग दिया है एक सील बंद लिफाफे में उन्होंने अपना जवाब सुप्रीम कोट को सौप लिया दरसल सी बी आई डिरेक्टर पर आरोप लगा था के वो टूजी खोटाले के आरोपियों से घर पे मिलते रहे है दिली हाई कोट से महराश्चर के पूर्व सीएम और कॉंग्रिस सांसद अशोक चभान को बड़ी राहत मिल गई है गलत चुनाफ खर्च बताने पर चुनाफ आयोग ने चभान को करण बताउन नोटिस जारी क्या था उसे हाई कोट ने खारिश कर दिया है मंबई में डांस बार पर लगी रोक को लेकर सुप्रीम कोट ने महराश्च जो सरकार से जवाब मांगा है सरकार से पूछा गया कि सुप्रीम कोट के आदेश के बावजूद डांस बार पर रोक क्यूं है सरकार को चार हफ़ते में जवाब देना सुप्रीम कोट ने पिछले साल ही डांस बार खोलने की इजासत दे दी थी सुप्रीम कोट ने साफ किया है कि सरकारी नौकरियों के प्रमोशन में विक्लांगों को आरक्षन कादिकार होगा आकिस सल्मान खान की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही महाराज की यवतमाल में उनके खिलाख धार्मिक भावनाएं आहत करने का केस दर्च किया गया है सल्मान के एंजियो बिंग हुमन के फैशन शो में रेम फॉक करने वाली मॉडल की ड्रेस पर सवाल उठा है जिसमें सल्मान खान को कोट में मौजूद रहना होगा चौबीस सितंबर को सल्मान हिटन रॉन केस में गवाहों के बयान को क्रॉस एक्जामिन किया जाएगा यूपी के महराज गंज में फुलिस ने भारत नेपाल की सौनरी सीमा के रास्ते सुरक्षा एजिंसियों को जहांसा देकर नेपाल जा रहे ब्राजील के रहने वाले एक शफ्क्स को गरफतार कर लिया जारकर्ण के नेटसली नेता कुंदन पाहन के गैंग में पांच साल तक रही एक नावालिक लड़की ने पुलिस के सामने सरेंडर किया भारती नौसेना को पांचवा पी एट आई टो ही विमान मिल गया है जिससे तमिलारु के अरा कॉनम स्तित नौसेना के रजाली हवाई अड़े पर तेनाथ किया गया बारत ने अमेरिकी विमान निर्माता कंपनी बोईंग के ऐसे आठ विमान बराने का उन्हें ठेका दिया है सरकार ने हम्टी घडियों का उत्पादन बंद करने का फैसला किया है 1961 में जापानी कंपनी सिटिजन वॉच की मदद से हम्टी कंपनी को खड़ा किया गया था यूपी के फतेपुर में बीजे पीसांसा सादवी निरंजन जियोती की गाड़ी बेकाबू होकर पेड़ से टक्रा गई मुमई सते ठाने की मीरा रोड स्टेशन के पास भी हादसे की हैरान करने वाली तस्वीरे सामने आए मीरा रोड स्टेशन के पास बुदवार देराती हादसा हुआ जिसकी तस्वीरें सीसी टीवी में खैद हो गई आगरा के कमला नदर इलाके में उसक्त अफरा तफरी मच गई जब कपड़े के एक गोदाम में भीशा नाग लग गई आखी चपेट में आने से लाकों का सामान जब कराफ हो गया दरसर एक पावर प्लांट के बाहर चतीजगर के पूल सीयम अजीद जोगी अपने समर्थकों के साथ धरने पर बैठे थी दिली में रोहिनी के सेक्टर पांच में डबल मर्डर से हड़का मच गया है यूपी के बिजनौर में एक शक्स की पिर से लड़की लाश मिलने से संसनी भैड गई यूपी के बोलन शहर में दिन दहाडे जूनरी के शोरू में होई डगैती की सीसी बी टीवी तस्वीरे सामने आई है अज मेर में एस पी आफिस के सामने एक महिला ने अपने बच्चे के साथ खुद पर पेट्रोल डाल कर आग लगाने की कोशिश की दिल्ली के हैबिटेट सेंटर में दिल्ली महिला आयोग ने महिला सुरक्षा पर एक सेमिनार आयुजित किया इस मौके पर इंडिया न्यूस के एडिटर इंचीफ दीपक चौरसिया मदुर्भंडारका और दिल्ली पुलिस कमिशनर बियस बसी ने महिलाओं की सुरक्षा पर जोड़ दिया